हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका मेरे channel Skyline UPVC door and window system पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक स्पेशल वीडियो लेके आया हूँ। इस वीडियो में आपको जानकारी मिलेगी कि किस जब भी हम अपने घरों में UPVC का slider डोर या विंडो लगवानी हो तो ऐसे कौन-कौन से हार्डवेयर्स हैं, हैंडल हैं या एसेसरीज है जो हम अपने घरों में लगा सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर जो भी हार्डवेयर आज दिखाने वाले हैं वो एक मीडियम रेंज का लाइक पेगो, इंस्टा या डीएनबी या उसी से रिलेटेड मीडियम कंपनी का हार्डवेयर मैं आपको दिखा रहा हूँ। अगर आप प्रीमियम रेंज का हार्डवेयर लगाना चाहते हैं जैसे कि सिगनिया का या रेडो जो कि काफ़ी कॉस्टली आता है, तो उसके लिए आपको एक्स्ट्रा पे करना होता है। लेकिन मैं आपको एक मीडियम रेंज का ही हार्डवेयर दिखा रहा हूँ। तो दोस्तों, ये वीडियो ना सिर्फ उन लोगों के लिए फ़ायदेमंद है जो कि अपने घरों में UPVC लगाना चाहते हैं, बल्कि उन लोगों के लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद है जो कि नए इंस्टॉलर हैं या पूरे भारत में जो भी लोग नए लोग नई फैक्ट्री डेवलप करना चाहते हैं, UPVC लगाते वक्त कौन-कौन से हार्डवेयर या उसकी एसेसरीज हैं जो कि क्लाइंट के यहाँ लगाना चाहिए। तो दोस्तों, इस वीडियो बनाने में मैंने काफ़ी मेहनत की है और आपसे गुजारिश करता हूँ कि इस वीडियो को आप स्किप ना करें, बल्कि अंत तक पूरी ज़रूर देखें ताकि UPVC से रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको पूरी जानकारी मिल सके। दोस्तों, वीडियो के अंदर तक ज़रूर बने रहिए। तो ज़्यादा समय ना गंवाते हुए आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले कोई भी विंडो लगवाने से पहले थ्री ट्रैक के अंदर जहाँ भी पल्ले स्लाइड करते हैं वहाँ पे एक एल्युमिनियम का ट्रैक लगा होना चाहिए। इसे एल्युमिनियम का रेल बोलते हैं। जितने पल्ले स्लाइड करेंगे, तीनों पल्ले स्लाइड करते हैं तो तीनों पल्लों में एल्युमिनियम का ट्रैक होना चाहिए। अगर कोई पल्ला इसमें फिक्स होता है, सपोज बीच वाला फिक्स होता है तो बीच वाले में ट्रैक नहीं लगाते हैं, उसे खाली छोड़ देते हैं। और अगर तीनों करते हैं तो तीनों पल्लों में एल्युमिनियम का ट्रैक लगाना ज़रूरी है। ये है फास्टनर कैप। कोई भी विंडो लगाने के लिए फास्टनर की ज़रूरत होती है और जितने विंडो में फास्टनर लगाने होते हैं उतने ही कैप उसको ढकने के लिए लगाने चाहिए। अगर उसमें फास्टनर कैप नहीं लगाएंगे तो वो जो फास्टनर के गैप हैं या जो होल है वो साफ-साफ दिखाई देंगे और विंडो की फिनिशिंग बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगेगी। इसलिए पूरे कैप हमेशा चेक करने चाहिए। नेक्स्ट, इसको बोलते हैं बुल पाइप। बुल पाइप का रोल ये होता है कि जितने भी हमारे slider पल्ले होते हैं सभी पल्लों के स्लाइडरों में तीन तरफ बुल पाइप लगाई जाती है। इसको साउंड स्ट्रिप भी बोलते हैं क्योंकि इसका जो काम होता है वो सारे पल्ले जब स्लाइड करके बंद करते हैं तो बंद करने के बाद ये सारे पल्ले फ्रेम से चिपक जाते हैं। उससे जो भी बाहर की नॉइस है या पॉल्यूशन है या धुआं वगैरह है वो बिल्कुल भी अंदर नहीं आ पाता है।
बहुत से फैब्रिकेटर इसको नहीं लगाते हैं, छोड़ देते हैं कॉस्ट कटिंग करने की वजह से, लेकिन हमें ध्यान रखना चाहिए कि अगर ये नहीं लगाएंगे तो विंडो साउंड प्रूफ नहीं होगी और साथ ही उसके पल्ले भी लूज रहते हैं, जिसकी वजह से वो हिलने लगते हैं। इसलिए तीन तरफ बुल पाइप लगाना ज़रूरी है। और इसकी जो चौथी साइड होती है, ये जो आप देख रहे हैं, इसमें बुल पाइप नहीं लगाते हैं क्योंकि इस तरफ इंटरलॉक लगाई जाती है। अब ये मेन जो अहम रोल होता है वो होता है रोलर का। अगर हमारे छोटे पल्ले हैं, slider छोटा है, तो उसमें ये डबल ग्रुप वाला डबल व्हील का मूविंग एडजस्टेबल रोलर लगाते हैं। ये देखिए, ये एक अच्छी क्वालिटी के रोलर हैं और बहुत से फैब्रिकेटर सिंगल व्हील वाला लगा देते हैं, लेकिन सिंगल व्हील वाला हमेशा मैश वाले में लगता है। अगर आपका पल्ले का वेट ज़्यादा है या डीजीओ ग्लास है तो वहाँ पर मेटल व्हील वाले डबल ग्रुप वाले रोलर लगा सकते हैं। ये डिपेंड करता है कि हमारे पल्लों का वेट कितना है। जैसे यहाँ पे छोटे पल्ले हैं तो ये यहाँ पर डबल ग्रुप वाला डबल व्हील रोलर लगाए गए जो कि कभी भी ख़राब नहीं होते और चलते समय भी उन्हें भी आवाज़ नहीं आती है। वहीं अगर सस्ती कंपनी का लगाते हैं तो वो आवाज़ करते हैं। ये आप देख रहे हैं, ये बड़ा पल्ला है, मैस का पल्ला, यहाँ पर डबल व्हील का रोलर लगाया गया है। और अब ये है मैस, ये 304 ग्रेड की दो तरह की मैस आती है, इसमें ब्लैक कलर भी आता है और ग्रे नेचुरल कलर भी। और ये है M D E D P rubber होती है, जिसका अहम रोल होता है। जितने भी पल्ले होते हैं उस पल्लों में जब भी बीडिंग लगाई जाती है तो चाहे वो ग्लास हो चाहे वो मैस हो, उसको रोकने के लिए हमेशा रबड़ का यूज़ किया जाता है। अगर रबड़ अच्छी क्वालिटी की होगी तो कभी भी वो ख़राब नहीं होगी और जितनी भी बीडिंग्स है उसकी फिटिंग बहुत अच्छी आएगी। ये देखिए, चारों तरफ बीडिंग के नीचे भी रबड़ लगाई लगाई जाती है और जो गिलास लगाते हैं गिलास के पीछे भी चारों तरफ फ्रेम में रबड़ लगाई जाती है। ये एक बड़ा पल्ला है, इसमें ब्लैक कलर की मैस लगी हुई है। जितनी बड़ी मैस होगी, अगर ज़्यादा बड़ी मैस है तो उसके अंदर एक मुलियन या पार्टीशन लगाना ज़रूरी होता है, क्योंकि जितना वो मैस को खींच के लगाएंगे तो वो पल्ला श्रिंक हो जाएगा, इसलिए पार्टीशन लगाना ज़रूरी होता है। ये देखिए, ये है वाटर आउटलेट कैप, इसको ड्रेनेज कैप भी बोलते हैं। जब भी हमारी विंडो में अगर बारिश की तरफ विंडो कोई लगी है तो जाहिर सी बात है उसमें पानी आएगा, तो पानी निकलने के लिए उसमें होल किया जाता है और उस होल को ढकने के लिए कैप लगाना ज़रूरी है। अगर इस कैप को नहीं लगाएंगे तो जो बाहर के कीड़े मकोड़े हैं जो कि लाइट की वजह से उसी होल से वो अंदर आते हैं रूम में, तो बहुत से लोग समझ नहीं पाते कि कीड़े क्यों आ रहे हैं, बट ये कैप लगाना ज़रूरी होता है। ये एक तरह का स्टॉपर है, इसको गिट्टी भी बोलते हैं, पीवीसी की बनी होती है ये। ये इसका यूज होता है कि जब भी कोई हमारा थिएटर का पल्ला फिक्स किया जाता है तो उस पल्ले के साइड में जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे ऊपर और नीचे दो गिट्टी लगाई जाती है और इन्हें पेचों से कसने के बाद जब पल्ले को फिक्स किया जाता है तो पीछे की साइड में स्क्रू करके पल्ले को रोक दिया जाता है। इसका काम ये होता है कि कोई भी पल्ला अगर फिक्स होता है तो ये हिलता नहीं है। उस हिलने को रोकने के लिए इस गिट्टी को लगाया जाता है। ये है एंटी लिफ्टर। एंटी लिफ्टर कोई भी slider में ऊपर और नीचे की तरफ लगाया जाता है। इसका काम ये होता है कि जो भी पल्ले में नीचे की तरफ जो गैप होता है और ऊपर की तरफ जो गैप होता है उसको भरने के लिए एंटी लिफ्टर लगाए जाते हैं। इसका काम यह है कि कोई भी छिपकली वगैरह है उस गैप की वजह से अंदर नहीं आ सकती और ऊपर का वर्क ये है कि जब भी पल्ले को अगर ऊपर उठाएंगे तो पल्ला कभी भी बाहर नहीं निकलेगा, इसीलिए इसको एंटी लिफ्टर बोला जाता है। बहुत से लोग इसको नहीं लगाते हैं कॉस्ट कटिंग की वजह से, बट इसको लगाना चाहिए। अगर बड़े पल्ले हैं तो ज़रूर लगाना चाहिए। ये देखिए, ये आठ फुट के बड़े बड़े पल्ले हैं, इसीलिए एंटी लिफ्टर लगाना ज़रूरी है। छोटे पल्लों में नहीं भी लगा सकते, बट जितने बड़े पल्ले होंगे तो वहाँ लगाना ज़रूरी है, क्योंकि कभी भी विंड प्रेशर की वजह से पल्ले निकल सकते हैं, इसलिए लगाना ज़रूरी है। नेक्स्ट, ये भी एक तरह का स्टॉपर होता है। जब भी हमारा slider पल्ला हमें जिस तरफ lock करना होता है तो लॉकिंग की तरफ ये ऊपर और नीचे की तरफ लगाए जाते हैं, ताकि जब भी हमारा पल्ला को लगाने के बाद जब हम lock करेंगे तो उस पल्ले के अंदर प्ले नहीं आती है। इसीलिए ये लॉकिंग की तरफ दोनों तरफ ऊपर और नीचे ज़रूर लगाना चाहिए। ये इसमें ये जो स्टॉपर है ये पीवीसी का भी आता है और रबड़ का भी आता है, तो आपने अपने एरिया में जो भी आपको अवेलेबल हो वो अपने फैब्रिकेटर से ज़रूर लगवाएं। और ये है बम स्टॉपर। बम स्टॉपर हमेशा slider पल्लों में जहाँ भी आपका l handle है या d handle है तो दूसरे पल्ले में ऊपर और नीचे ज़रूर लगाना चाहिए। इसका काम ये है कि जब भी हमारा पल्ला एक पल्ले के ऊपर दूसरा पल्ला जब ओवरलैप करेगा तो जो भी हमारा l handle होता है या d handle होता है वो दूसरे पल्ले के पास जाके वो स्टॉपर वहीं रोक देगा, तो हमारा hardware में जो l handle वगैरह है वो टूटने का ख़तरा नहीं रहता, इसलिए इनको ज़रूर लगाना चाहिए। ये बम स्टॉपर भी अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए, क्योंकि अगर अच्छी क्वालिटी का नहीं होगा तो जैसी पल्ले का उसके ऊपर लोड पड़ेगा वो निकल जाएगा। इसलिए इस, इसमें अंदर एक नॉब होती है, उस नॉब को अभी मैं आपको दिखाऊंगा, तो उस नॉब को होल करके पहले फ्रेम के अंदर डालना चाहिए, फिर इस स्टॉपर को लगाने के बाद उसके ऊपर स्क्रू लगाना चाहिए और स्क्रू लगाने के बाद जो रबड़ होती है ब्लैक कलर की, उस रबड़ को अच्छी तरह से लगाना चाहिए, उसे लूज नहीं छोड़ना चाहिए। अगर वो लूज है तो वहाँ पे एल्फी वगैरह डाल के उसको चिपकाना चाहिए ताकि वो निकले नहीं। ये देखिए, उस नॉब के लिए पहले होल किया जा रहा है। बहुत से जो इंस्टॉलर होते हैं वो उस नॉब को ही तोड़ देते हैं और डायरेक्ट पेच लगा कर उस स्टॉपर को लगा देते हैं, पर बट ऐसे करना गलत होता है। जो चीज़ जिस लिए बनाई गई है उसे प्रॉपर तरीके से ही लगाना चाहिए। इस तरह से लगाने के बाद आपका पल्ला कितने भी ज़ोर से उसको आप बंद करेंगे वो आपका बम स्टॉपर निकलेगा नहीं और उसे वहीं रोक देगा। ये एक तरह का एंटी लिफ्टर है। इसका यूज़ ये होता है कि जब भी slider पल्ले कभी अगर छोटे होते हैं, कोई पल्ला जैसे अभी आप देख रहे हैं ये वाला पल्ला आप देख रहे हैं कि ऊपर पाँच से सात एमएम चढ़ा हुआ है। कई बार क्या होता है कि कोई पल्ला छोटा बन जाता है या किसी पल्ले की हाइट ज़्यादा होती है तो उसको पल्लों के साइड में अभी आप देखेंगे तो ऊपर की तरफ लगाया जाता है। इसका काम ये होता है कि कहीं भी अगर विंड प्रेशर है या कोई पल्ला छोटा बन गया है तो इसको ऊपर की तरफ लगा के इसमें अच्छी तरह से दो या तीन स्क्रू लगा देने चाहिए ताकि कभी भी पल्ला चलाते समय बाहर नहीं निकलेगा। बहुत सी बार ऐसा होता है कि पल्ला कोई छोटा बन जाता है तो चलाते चलाते ऑटोमेटिकली बाहर निकल जाता है और एक्सीडेंट होने की संभावना होती है। इसीलिए इस तरह का ये एंटी लिफ्टर अगर पल्ला छोटा है तो ज़रूर लगाएं। और ये है, इनका अहम रोल है, ये फास्टनर है। ये फास्टनर भी तीन इंची से लेके आठ इंची तक के आते हैं। और ये फ्रेम लगाने के लिए पैकेट्स हैं, अगर आपकी फ्रेम लूज है तो उनका यूज़ ज़रूर करें। और अच्छे hardware जैसे कि ये सेल्फ स्क्रू हैं, सेल्फ स्क्रू का अहम रोल होता है, इस भी ये भी अच्छी क्वालिटी के होने चाहिए। और अब शुरू होता है लॉकिंग का सिस्टम। तो सबसे पहले ये है टच lock और इसके साथ में एसएस की कीप है आती है और टच lock में कलर ऑप्शन भी है। ये देखिए, जब भी आपका कोई भी slider छोटे से लेके चार फुट तक का, पाँच फुट तक का कोई भी slider है जिसकी चौड़ाई पाँच फुट और हाइट पाँच फुट है, तो वहाँ आपको ज़रूर टच lock का यूज करना चाहिए, क्योंकि टच lock सबसे ज़्यादा ड्यूरेबल होता है। और इसका काम ये है कि कोई भी आपकी सपोज चौड़ाई तीन फुट है तो एक के ऊपर एक पल्ला जब ओवरलैप करेगा तो वो hardware की वजह से रुकेगा नहीं, बल्कि आप देखें कि एक के पीछे एक तीनों पल्ले साइड से बंद हो जाएंगे और आपकी जो ओपनिंग है वो रुकेगी नहीं। ये देखिए, बड़े पल्ले में आप l handle लगा सकते हैं, बट जितने आपकी छोटा slider होगा या टू ट्रैक हो या थ्री ट्रैक हो, वहाँ पर आपको ज़रूर टच lock का यूज़ करना चाहिए। कभी भी ये ख़राब होता है तो आसानी से कोई भी इसको चेंज कर सकता है। ये बहुत ही आसानी से मिलने वाला lock है और काफ़ी अच्छी ड्यूरेबिलिटी इसकी होती है।
ये देखिए कितना सुंदर लगते हैं ये। और ये एक तरह का पॉपअप lock है। पॉपअप lock का काम ये होता है कि ये भी टच lock की तरह काम करता है। और ये है l handle. l handle में शॉर्ट नेक, लॉन्ग नेक और फ्लैट वाले शॉर्ट नेक हैंडल आते हैं। सबसे ज़्यादा ड्यूरेबल l handle होते हैं। कोई भी आपकी अगर विंडो की चौड़ाई पाँच फुट से ज़्यादा है या हाइट उसकी पाँच फुट से ज़्यादा है तो हमेशा l handle का यूज़ करना चाहिए, जिसमें एक पल्ले में आप पॉपअप हैंडल लगा सकते हैं। उसका रीज़न ये है कि बीच वाले पल्ले में आप पॉपअप लगा देंगे तो अंदर जो जाली वाला पल्ला होता है, मैश वाला, वो उसके ऊपर ओवरलैप आराम से कर जाएगा, जिसकी वजह से आपकी ओपनिंग नहीं रुकेगी। अगर आपकी चौड़ाई पाँच फुट या उससे ज़्यादा है या छः फुट है तो आप सारे पल्लों में l handle लगाएं, क्योंकि पॉपअप हैंडल की ड्यूरेबिलिटी थोड़ी कम होती है, इसीलिए इसको एक पल्ले में लगाएं। और अगर आपकी चौड़ाई ज़्यादा है तो हमेशा आप l handle का यूज करें। ये देखिए, ये पॉपअप हैंडल लगा तो ये जाली वाला पल्ला आराम से इसके ऊपर ओवरलैप कर जाएगा, क्योंकि यहाँ की जो चौड़ाई है वो पाँच फुट है और जो ओपनिंग है वो ढाई फुट मिलेगी। अगर यहाँ पे भी सारे में l handle लगा देंगे तो उसकी ओपनिंग चार इंची और रुक जाएगी, इसलिए यहाँ पर एक पल्ले में पॉपअप lock लगाया गया है। और जितने भी ये l handle है या पॉपअप है, ये सभी मल्टी पॉइंट लॉकिंग होता है। इसमें आप देख रहे हैं कि स्पेक डाली हुई है और इस स्पेक को लॉकिंग के लिए चार कीप लगाई जाती हैं, इसीलिए इसको मल्टी पॉइंट lock कहा जाता है। ये देखिए, सबसे ज़्यादा ड्यूरेबल l handle होता है। कभी भी अगर ख़राब भी होता है तो सौ डेढ़ सौ रुपये में कहीं भी, भी आराम से मिल जाता है और आप इसको घर में ही चेंज कर सकते हैं। वैसे तो ये कभी ख़राब होता नहीं है। ये देखिए कितना स्मूथली ये बंद होते हैं और आराम से इसको खोल सकते हैं, तो पकड़ने के लिए भी किसी एक्स्ट्रा lock की ज़रूरत नहीं होती है। ये देखिए, इसके अंदर भी स्पेक डाली हुई है। जितने भी गेट हैं, अगर आपकी हाइट ज़्यादा है तो सारे gate multi point locking system के साथ में होने चाहिए। इसका कारण ये है कि बाहर से अगर कोई भी सपोज़ चोर वगैरह है, कोई है, तो उस गेट को वो खोल नहीं सकता, उसको ग्लास तोड़ के ही अंदर आना पड़ेगा, lock खोल के वो अंदर नहीं आ सकता। ये देखिए, ये एक चौड़ाई इसकी ज़्यादा है, इसलिए यहाँ पर तीनों पल्लों में l handle लगाया गया है। ये देखिए, और तीनों l handle लगाए गए, इसलिए तीनों पल्लों में स्पेक डाली हुई है। सारे मल्टी पॉइंट लॉकिंग के साथ में है।
ये देखिए, कभी भी इसे बाहर से कोई भी खोल के अंदर नहीं आ सकता। और चूँकि यहाँ पर तीनों पल्लों में l handle लगाया गया है, इसलिए ज़रूरी है कि पल्ले के बाहर की तरफ बम स्टॉपर लगाया जाए ताकि कोई भी lock टूटे नहीं और जब भी पल्ले को खोलना हो तो वो बम स्टॉपर पर जाके रुक जाएगा। ये देखिए, इसकी चौड़ाई तकरीबन आठ फुट है, इसलिए यहाँ पर तीनों पल्लों में l handle लगाए गए हैं। और अब ये शुरू होता है d handle. ये d handle जब भी हमारे बड़े पल्ले हैं तो आपको अंदर और बाहर दोनों तरफ अगर हैंडल चाहिए तो d handle यूज़ कर सकते हैं। इसमें भी कलर ऑप्शन आता है और वाइट भी आता है। ये प्लेन d handle है, इसमें की लॉकिंग नहीं आती है, सिलेंडर नहीं लगता है। तो जब भी आपको बालकनी की साइड लगाना है तो अंदर की साइड में नॉब के साथ लगा सकते हैं। इसमें कलर ऑप्शन भी है अपने अपने, अगर आपकी कलर प्रोफाइल है तो आपको कलर hardware भी मिल जाएगा, ईजीली अवेलेबल हो जाता है, थोड़ा बहुत डेट बढ़ता है बट मिल जाता है। ये सिलेंडर lock है और इसमें एक तरफ नॉब है और दूसरी तरफ की है। आप अपनी सुविधा के अनुसार जैसे आपकी रिक्वायरमेंट है वैसे आप लगा सकते हैं। ये दूसरा सिलेंडर है, इसमें दोनों तरफ की होती है। अगर आपका मेन डोर है तो आप बाहर की तरफ भी की रख सकते हैं और अंदर की तरफ भी की रख सकते हैं, आप अपनी ज़रूरत के अनुसार लगवा सकते हैं। ये एक हाफ सिलेंडर है, अगर आपको सिंगल तरफ लॉकिंग चाहिए, सपोज़ आपकी बालकनी है, आपको एक तरफ ही लॉकिंग चाहिए तो आप एक तरफ lock करने वाला ही सिलेंडर की लगवा सकते हैं। जैसा कि आप इस डोर में अभी देखेंगे तो इसमें डबल lock, डबल सिलेंडर वाला lock लगाया जाएगा d handle, जिसमें एक तरफ की रहेगी और दूसरी तरफ नॉब। ये आप ये स्पेक देख रहे हैं तो इसकी जो स्पेक होती है d handle की वो भी अलग तरीके से आती है, क्योंकि इसमें की वाला सिलेंडर का ऑप्शन होता है, इसलिए इसकी स्पेक भी अलग आती है। तो कभी भी कोई ये नहीं सोच सकता कि एक ही स्पेक सभी lock के लिए चल जाएगी। ये जो d handle है इसको अच्छी तरह से फिट करना चाहिए, क्योंकि कई बार इसको पेच कसते समय आपका जो ड्रिल मशीन है वो स्लिप मार सकती है। वो स्लिप मारने की वजह से ग्लास भी टूट सकता है या फ्रेम के ऊपर स्क्रैचेस भी आ सकते हैं। इसलिए ज़रूरी है कि जो भी इंस्टॉलर इसको लगाए वो बड़ी ही सावधानी से पहले स्क्रू को लगाए, फिर उसे अच्छी तरह से कसे ताकि वो स्लिप नहीं मारे। और d handle के स्क्रू हमेशा अंदर की तरफ होने चाहिए, क्योंकि बाहर होंगे तो कोई भी खोल सकता है, इसलिए अंदर की तरफ स्क्रू रख के अच्छी तरह से उसके ऊपर कैप लगा देनी चाहिए। और इसका जो सिलेंडर है वो भी अच्छी तरह से लगाना चाहिए ताकि वो प्रॉपर काम करे, क्योंकि कई बार उसके नेट टाइट कर देते हैं तो वो सिलेंडर अच्छी तरह से काम नहीं करता। इसलिए इंस्टॉलर को इस बात का हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि वो अच्छी तरह से फिट किया गया हो।
ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है। इसमें दोनों तरफ हैंडल होता है, इसलिए पकड़ने की समस्या ख़त्म हो जाती है। अलग से कोई भी सी हैंडल लगाने की ज़रूरत नहीं होती है। इसमें नॉब भी होती है और की भी होती है, दोनों ऑप्शन अवेलेबल होते हैं। क्योंकि यहाँ पे आप देख रहे होंगे d handle है, इसलिए उसको रोकने के लिए कि वो टूटे नहीं, इसलिए यहाँ पर भी बम स्टॉपर लगाए गए हैं ऊपर और नीचे। ये भी एक दूसरी जगह का d handle है, ये कॉमर्शियल प्लेस है। यहाँ पर भी बोथ साइड की वाला सिलेंडर लगाया गया है, जिसको बाहर की तरफ से भी lock किया जा सकता है और अंदर की तरफ से भी। ये आप देख रहे हैं ये प्लेन d handle है जिसमें की का ऑप्शन नहीं है। और जिस तरफ की चाहिए वहाँ आप की वाला लगवा सकते हैं और जहाँ पे आपको की की ज़रूरत नहीं है वहाँ आप प्लेन d handle लगवा सकते हैं। ये जो फ़ोटो आप देख रहे हैं ये सी हैंडल की है, जहाँ भी आपको slider में बाहर की तरफ से अगर d handle नहीं है तो बाहर की तरफ आप सी हैंडल लगवा सकते हैं। लेफ़्ट और राइट दोनों तरफ वाले सी हैंडल हैं। और ये एक स्पेशल वीडियो में आपको दिखा रहा हूँ, ये है हेरिकॉन बार। हेरिकॉन बार आपके slider में लगाई जाती है। कोई भी अगर आपका टू ट्रैक है या थ्री ट्रैक है तो जो पल्ला उसमें फ़िक्स होता है उस फिक्स पल्ले के सेंटर में इस हेरिकॉन बार का लगाया जाता है। इसका अहम रोल ये होता है कि ये मल्टी स्टोरी की बिल्डिंग में यूज़ किया जाता है कि वहाँ पे विंड प्रेशर ज़्यादा होता है, इसलिए कोई भी पल्ला बाहर नहीं निकल जाए, इसलिए ये पल्ला अपने आप को भी रोक, जो हेरिकॉन बार है वो अपने आप को भी रोकती है और जो उसके साथ वाला पल्ला होता है उसको भी रोकता है। इस हेरिकॉन बार के अंदर लोहे की रेनफोर्समेंट डली होती है और बाहर से UPVC की कैप होती है। तो कोई भी आपकी अगर मल्टी स्टोरी में अगर आप slider लगवाते हैं तो हेरिकॉन बार ज़रूर लगवाएं। आप अपने फैब्रिकेटर को बता सकते हैं कि हेरिकॉन बार लगाइए ताकि विंड प्रेशर की वजह से कोई भी slider के पल्ले बाहर ना निकलें। ये देखिए, ये तो आप मोटाई दो इंची की देख रहे हैं, ये हेरिकॉन बार लगाई हुई है।
दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि हमेशा की तरह आज भी आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो कृपया कमेंट्स बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। साथ ही इस वीडियो में मैंने वैसे तो सारी इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश की है, फिर भी अगर कुछ रह जाती है तो आप कमेंट्स बॉक्स में लिखकर मुझसे पूछ सकते हैं या नीचे चल रहे नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं। अगर आप UPVC लगवाना चाहते हैं तो मैं Delhi और आसपास के 500 किलोमीटर के एरिया में लगा सकता हूं, उसके लिए भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। तो आज आपको वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आगे भी हमारी वीडियो पर बने रहिए। Thank you very much.